नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shiw Raj Singh. स्वागत है आपका मेरे channel history with Shivraj Singh में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग UGC NET का दिसंबर 2015 में जो सेकंड पेपर आया हुआ है history का, उसको हम लोग देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं इस प्रश्न पत्र में 50 बहुविकल्पी प्रश्न हैं। प्रत्येक प्रश्न के दो अंक हैं, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, भारत में प्राचीनतम चूल्हे का पुरातात्विक अवशेष मिला है। यह आपका पहला सही है, बीला सुरगाम से। हम्म, आगे देखिए दूसरा, दक्षिण एशिया में कहाँ पर सबसे प्राचीनतम गेहूं जौ की खेती के प्रमाण मिला है? तो इसका उत्तर जो है दूसरा, बलूचिस्तान। तीसरा नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? यह आपका तीसरा, मोहनजोदड़ो। ये आपका समाधान आर सैंतीस लिखा हुआ है। आगे देखिए, सूची चार, हड़प्पी स्थल इधर लिखे हुए हैं और पुरातात्विक अवशेष इधर लिखे हुए हैं, सुमेलित करना है। ठीक है, इसका कूट में तीसरा सही है। अब देखिए मैंने सुमेलित कर दिया है एरो द्वारा। मोहनजोदड़ो, उत्कीर्ण कांस्य कुल्हाड़ी, हड़प्पा, ये आपका कांस्य रथ, लोथल, हाथी दांत का स्केल, बनावली, ये आपकी पकी मिट्टी का हल। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पांचवा देखिए, निम्नलिखित में से किस वैदिक देवता का आवाहन एशिया माइनर के बोगजकुई अभिलेख में है? ठीक है, तो इसका उत्तर आपका चौथा सही है, इंद्र, नाथसत, नासत्य, मित्र, वरुण। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छः, भारत में कहाँ पर भोजपत्र, भारत की बहुप्रचलित लेखन प्रणाली का प्राचीनतम साक्ष्य पाया गया है? तो इसका उत्तर आपका चौथा सही है, श्री रंगवेरपुर। ठीक, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर सात, निम्नलिखित में से शुक्ल यजुर्वेद की कौन संहिता है? तो ये आपका चौथा, वाजसनेयी। आठवां नंबर देखिए, निम्नलिखित में से किस दक्षिण भारत के राज्य का उल्लेख मेगस्थनीज की इंडिका में है? तो ये आपका दूसरा, पांड्य। नौवां देखिए, कहाँ पर भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा अर्धवृत्ताकार पूजा स्थल खोजा गया है? ये आपका दूसरा, सिरकप।
दसवां नंबर, निम्नलिखित में से कौन तृतीय संगम का अध्यक्ष था? ये आपका तीसरा, नकरीर। ग्यारह नंबर देखिए, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने भारत में सर्वप्रथम अपने सिक्कों पर तिथि का प्रारंभ किया? तो इसका उत्तर है चौथा, कदर्मक शक। बारह नंबर देखिए, बयाना निधि में समावेशित गुप्त शासकों के सिक्के, दूसरा चंद्रगुप्त प्रथम से स्कंदगुप्त तक। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से किस अभिलेख में सूर्य मंदिर के प्रमाण का उल्लेख है? तो इसका उत्तर आपका दूसरा सही है, मंदसौर। चौदह नंबर देखिए, निम्नलिखित में से भारत के किस राजवंश ने अपने सिक्के जारी नहीं किए? ये आपका दूसरा, पल्लव। पंद्रह नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कांची का कौन सा शासक समुद्रगुप्त का समकालीन था? तो ये आपका तीसरा देखिए सही है, विष्णु गोप। सोलह नंबर देखिए, निम्नलिखित में से चोल देश में कौन स्थल सूती कपड़े प्रसिद्ध था? तो ये आपका तीसरा सही है, उरयूर। सत्रह नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन लेखक अपने समकालीन समाज की बुराइयों पर व्यंग्य करने के लिए जाना जाता है? तो इसका उत्तर आपका तीसरा सही है, क्षेमेंद्र। अठारह नंबर देखिए, पैगंबर मोहम्मद साहब की जीवनी नात ए मोहम्मदी को किसने संकलित किया? तो इसका उत्तर चौथा सही है, जियाउद्दीन बर्नी। अब देखिए सूची वही सुमेलित करने वाला क्वेश्चन है आपका, कूट में सही उत्तर का चयन कीजिए। तो कूट में देखिए दूसरा सही है, ठीक है, और यहाँ मैंने एरो द्वारा मिला दिया है। ए का चौथा, ये देखिए ए का यहाँ लिखा है दोस्तों, ए का चौथा, ठीक, आप देख रहे हैं। तो ये देखिए बरबक प्रबंधक, वकील दर, ये आपका हो गया शाही माल का प्रमुख प्रभारी, सर ए जानदार, ये आपका अंगरक्षकों का मुखिया, केवानी, ये आपका खौमा ढोने वाला। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, तो ये आपका चौथा नंबर सही नहीं है, आप देख रहे हैं, ठीक, इसे आप पढ़ लीजिएगा, यही आपका है, हाईलाइटर मैंने लगा दिया। आगे देखिए, निम्नलिखित उद्धरण का लेखक कौन है? ठीक है, इस उद्धरण का लेखक कौन है? तो ये आपका हो जाएगा बर्टन स्टाइन। ठीक है, इसे आप पढ़ लीजिएगा। समय का बचत हो, समय छोटा, वीडियो छोटा बनाने के लिए आप लोग पढ़ लीजिएगा। अब देखिए नीचे लिखे अंश को पढ़ें, ठीक है, इसे आपको पढ़ना है। ग्वालियर के राजभवन को देखने के बाद विचार किसने व्यक्त किए थे? ये आपका बाबर। आगे देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत अब्दुल्ला कुतुब शाह 1626 से बहत्तर के शासनकाल में आरंभिक 19 वर्षों के इतिहास का बयान करता है, जो कुतुब शाही दरबार के रोजनामचे की तरह है और उस समय के सामाजिक जीवन तथा प्रशासन पर प्रकाश डालता है? तो इसका उत्तर दूसरा सही है। देखिए, मिर्जा निजामुद्दीन अहमद का हकीकत उ सलातीन। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, मुगलों के ज़माने में बादशाह को तोहफे देने के लिए दो तरीके प्रचलित थे, पेशकश और नज़र। औरंगजेब ने इस शब्दावली की नए सिरे से परिभाषित किया। निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस संदर्भ में सही नहीं है? ठीक, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका चौथा, ये आप पढ़ लीजिएगा। आगे पच्चीसवां देखिए, मुगलों के ज़माने में विकसित हुई तकनीक के संबंध में निम्नलिखित कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये आपका तीसरा है। ठीक, पॉज करके पढ़ लीजिएगा। आगे छब्बीस नंबर, मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग किन अर्थों में हुआ है? ठीक, तो इसका उत्तर आपका चौथा हो जाएगा, सूबा और परगना के बीच की क्षेत्रीय इकाई, लेकिन अनिवार्यतः सरकार के समानार्थी नहीं। अब क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? तो यह आपका हो जाएगा उत्तर तीसरा। ठीक, आगे देखिए, निम्नलिखित में कौन सी वस्तु जो अंग्रेजों द्वारा जहांगीर के दौरान पेश की गई थी मुगलों के लिए आश्चर्य के रूप में माना गया? वो आपका है पहला समुद्री कोयला, सी कोल। अब देखिए उनतीस नंबर, मानुकी ने निम्नलिखित भावपूर्ण टिप्पणी किसके बारे में की? तो ये आपका ठीक है, इसका हो गया है उत्तर दूसरा, इजारादारी। इसको आप पढ़ लीजिएगा आराम से। विद्वानों के ने विभिन्न चरों का प्रयोग कर मुगलकालीन भारत की जनसंख्या का अनुमान लगाया है। इस संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये आपका उत्तर है चौथा। ठीक है, पढ़ लीजिएगा। आगे देखिए इकतीस नंबर, मुगल प्रशासन, ये आपका लिखा है, ये विचार किसके हैं? तो ये आपका तीसरा नंबर है, सतीश चंद। ठीक, दिख रहा है ये, आप पढ़ लीजिएगा। हम्म, अब देखिए बत्तीस नंबर, मुगल दरबार की तहजीब के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ठीक है, तो इसका उत्तर आपका ये है चौथा। तैंतीस नंबर देखिए, कहाँ पर ऐसा स्कूल विकसित हुआ जहाँ मिफ्ताह उल फुजाला जैसे शब्दकोश के साथ अन्य पांडुलिपियों का प्रचुर मात्रा में चित्रांकन किया गया? ये आपका दूसरा सही है, मालवा।
भारत में यूरो, यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों के आगमन को कालक्रमानुसार क्रमबद्ध कीजिए। तो ये आपका देखिए कूट में सही उत्तर है चौथा। ठीक, पुर्तगाली, डच, ब्रिटिश, फ्रांसीसी। अगला क्वेश्चन देखिए, कर्नाटक में काउंट द लैली के सैन्य अभियानों से संबंधित निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। देखिए नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो ये देखिए सी और डी सही है, सी और डी। ठीक है, पढ़ लीजिएगा आप लोग। हम्म वही सुमेलित करने के लिए है। देखिए सामाजिक आंदोलन ये किन क्षेत्रों में हुए, ठीक, ये सामाजिक आंदोलन है किन क्षेत्रों में हुए। कूट में देखिए आपका पहला सही है, एरो द्वारा मैंने मिला दिया है। देखिए परमहंस मंडली ये आपका महाराष्ट्र, कायस्थ सभा ये आपका उत्तर प्रदेश, सरीन सभा ये आपका पंजाब और श्री नारायण धर्म परिपालन सभा ये आपका केरल। ठीक, अब देखिए नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। ठीक है, इसका उत्तर देखिए, ये आप कथन ए और आर पढ़िएगा, इसका उत्तर यहाँ पे पहला है, ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या है। ठीक, आगे चलिए क्वेश्चन नंबर चौवालीस सुमेलित करने वाला है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष इधर लिखे हैं और उनका वर्ष क्या है वो इधर है, सुमेलित करना है। कूट में देखिए तीसरा सही है। हम्म अब देखिए रहीमतुल्लाह सयानी अठारह सौ छियानवे, बहरुद्दीन तैयब जी ये आपका अठारह सौ सत्तासी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंतालीस और नवाब सैयद मोहम्मद ये आपके हैं उन्नीस सौ तेरह। अगला क्वेश्चन देखिए पैंतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन द इंडियन स्ट्रगल 1935 से 42 पुस्तक का लेखक है? तो ये आपका सुभाष चंद्र बोस हैं। छियालीस नंबर देखिए, निम्नलिखित में से किस तिथि को मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई का दिवस डायरेक्ट एक्शन डे मनाया गया? यह आपका उत्तर तीसरा सही है, 16 अगस्त 1946। निम्नलिखित में से कौन से बड़े राज्यों ने जून उन्नीस सौ सैंतालीस में ही स्वतंत्र बने रहने की इच्छा व्यक्त की थी? वो आपका पहला ट्रावनकोर एवं भोपाल। अड़तालीस, सबाल्टर्न स्कूल का विशिष्ट कथन प्रोज ऑफ काउंटर इमरजेंसी निम्नलिखित किस द्वारा किया गया? यह आपका रणजीत गुहा।
उनचास नंबर देखिए, निम्नलिखित में से किसने माना कि जैसे कि डार्विन ने जैविक प्रकृति के विकास के लिए नियम की खोज की थी, उसी प्रकार मार्क्स ने मानव इतिहास के विकास के नियम की खोज की थी। इसका उत्तर पहला फ्रेडरिक एंजल्स सही है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर पचास और अंतिम क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय इतिहास लेखन की संबंधित से संबंधित निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। तो इसमें देखिए नीचे दिए कोटों में से सही उत्तर का चयन करना है, कौन सा सही है। तो यहाँ देखिए चौथा सही था, ए और डी, ए और डी, ठीक है। इसमें व्यग्रता के साथ राष्ट्रीय पहचान की खोज की गई, प्राचीन भारतीय अतीत का महिमा मंडन किया गया, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये सेकंड पेपर इतिहास का दिसंबर 2015 कंप्लीट हो गया। अगले वीडियो में हम लोग जो है पेपर थर्ड को history का दिसंबर 2015 का देखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।